नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. swati maliwal का मुद्दा इस वक्त मीडिया की सुर्खियों में छाया है। देश का हर एक नागरिक छोड़िए, विदेशों तक में लोग जानना चाहते हैं कि तेरह मई की सुबह शीश महल के भीतर क्या कुछ हुआ था swati maliwal के साथ। बिभव कुमार ने जो मारपीट की थी swati maliwal के साथ, वो किसके कहने पर की थी? क्या ArvindKejriwal के कहने पर की थी? तो swati maliwal के मुद्दे पर एक तरफ ArvindKejriwal घिरे हैं तो वहीं दूसरी तरफ priyanka gandhi भी घिर चुकी हैं, क्योंकि priyanka gandhi ने swati maliwal को लेकर एक बयान जारी किया है, बयान दिया है और बयान में कहा है कि हम महिलाओं का सम्मान करते हैं, हम हर एक उस महिला के साथ खड़े हैं जिसके साथ कुछ गलत हुआ है और हम खड़े हैं swati maliwal के साथ, हर किसी भी कीमत पर हम swati maliwal के के साथ खड़े हैं। लेकिन जैसे priyanka gandhi ने यह बयान दिया वैसे ही radhika khera एक्टिव हो गई, जो अभी पिछले दिनों छो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुई हैं, जिनका आरोप था कि उनके साथ जो कांग्रेस पार्टी के नेता थे तमाम, उन्होंने उन्हें गालियां दी, भद्दी भद्दी गालियां दी, एक कमरे में बंद कर दिया। किसी ने पूछा, किसी ने शराब ऑफर की तो किसी ने पूछा किस कमरे में रहती हो, कमरा नंबर पूछा, लेकिन priyanka gandhi की जबान नहीं खुली। priyanka gandhi ने मानो उनके मुंह में दही जम गई हो। लेकिन जैसे ही swati maliwal का मुद्दा आया तो priyanka gandhi फटाक से बाहर आई और बयान दे दिया। एक बार सुनिए radhika khera को और priyanka gandhi को, उसके बाद बताऊंगा इसका असर इस गठबंधन पर क्या कुछ होने वाला है।
महिलाओं के साथ अगर कहीं भी अत्याचार हो रहा है, कुछ भी गलत होता है, तो हम उन्हीं के साथ खड़े हैं।
लगातार वो कहती आई हैं कि मैं लड़कियों के साथ खड़ी हूँ, किसी भी पार्टी की लड़की के साथ खड़ी हूँ, लेकिन जब खुद के घर की बात आती है तो लंबी चुप्पी साध लेती है। आज वो कहती हैं आम आदमी पार्टी की बात घर की बात है,
कि आम आदमी पार्टी आपस में डिस्कस करेंगे, वो उनके नेता हैं तो वो आपस में निर्णय लेंगे।
क्यों नहीं महिला के लिए खड़ी हो रही? कब तक ये दोगलापन चलता रहेगा? और बहुत ही शर्मसार करने वाला और असंवेदनशील बयान priyanka gandhi जी का सामने आया।
देखिए, इसमें दो बात है कि महिलाओं के साथ अगर कहीं भी अत्याचार हो रहा है, कुछ भी गलत होता है, तो हम उन्हीं के साथ खड़े हैं। मैं हमेशा महिलाओं के साथ ही खड़ी रहती हूँ, चाहे किसी भी पार्टी की हो। दूसरा, आपने कहा कि आम आदमी पार्टी आपस में डिस्कस करेंगे, वो उनके नेता हैं तो वो आपस में निर्णय लेंगे, ये उन पर है।
priyanka gandhi जी का दो मुहापन एक बार फिर से उजागर हुआ है। लगातार वो कहती आई हैं कि मैं लड़कियों के साथ खड़ी हूँ, किसी भी पार्टी की लड़की के साथ खड़ी हूँ, लेकिन जब खुद के घर की बात आती है तो लंबी चुप्पी साध लेती है। अगर भारतीय जनता पार्टी या किसी और पार्टी में ऐसी कोई घटना आती है जहाँ पे महिला के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है तो चिल्ला चिल्ला के चीख चीख के बोलती है, लेकिन दोगलापन सामने बढ़ चढ़ चढ़कर बोलता है। जब खुद की घर की पार्टी के अंदर किस्सा आया, जब मेरे को न्याय दिलाने की बात आई, तो यही priyanka gandhi जी है जो चुप्पी साध ली और उसके बाद ट्विटर से अनफॉलो अनफॉलो खेल रही थी। आज वो कहती हैं आम आदमी पार्टी की बात घर की बात है।
सिर्फ इसीलिए क्योंकि वो उनके साथ में साथी हैं, वो उनके साथ मिले हुए भ्रष्टाचारी लोग आज उनके साथी हैं, तो वो चुप्पी साध रही हैं। क्यों नहीं बोल रही, क्यों नहीं महिला के लिए खड़ी हो रही? कब तक ये दोगलापन चलता रहेगा? और बहुत ही शर्मसार करने वाला और असंवेदनशील बयान priyanka gandhi जी का सामने आया। असंवेदनशील तो वो थी ही, लेकिन आज उनके बयान भी सामने आ रहे हैं। और मैं आज आप सबके द्वारा उनसे पूछना चाहती हूँ कि इतनी एक्टिंग आप कर कैसे लेती हैं, कितनी और एक्टिंग करेंगी, कितना और झूठ बोलेंगी कि आप महिलाओं के साथ खड़ी हैं, लड़की हूँ लड़ सकती है, जब सबसे ज़्यादा लड़कियों पे प्रहार आपकी ही टीम ने किया है और आपने ही सबसे ज़्यादा चुप्पी साधी।
लड़की हूं लड़ सकती हूं वाले बयान पर radhika khera ने एक बार फिर से priyanka gandhi को, गांधी परिवार को एक बार फिर उधेड़ कर रख दिया। बता दिया कि ऐसा दो मुहा जो चरित्र है वो क्यों, क्या radhika khera महिला नहीं है? radhika khera ने बाईस साल कांग्रेस पार्टी को दिए थे और उस बाईस साल काम करने के लिए, बाईस साल सेवा करने के बाद उन्हें सिला मिला कि वो राम मंदिर में गई, वहां भगवान रामलला के उन्होंने दर्शन किए, जिसके बाद पार्टी उनसे खफा हो गई और इतनी खफा हुई कि ये भी नहीं देखा कि वो एक महिला है, बद्दी बद्दी उन्हें गालियां दी गई, तमाम तरीके के उनके ऊपर आरोप लगाए गए और मजबूर कर दिया गया कि वो अपनी उस पार्टी, कांग्रेस पार्टी को छोड़कर चली जाएं, जिसके ऊपर जिसके साथ उन्होंने बाईस साल तक काम किया। लेकिन यहां अब swati maliwal के मुद्दे को भी समझना जरूरी है, क्योंकि खबरें ऐसी आ रही हैं कि जब से ArvindKejriwal जेल में थे तब से swati maliwal अपनी बहन के यहां अमेरिका में थी। लेकिन जब ArvindKejriwal जेल से बाहर आए तो swati maliwal भी अमेरिका से वापस आ गई और ArvindKejriwal ने अपने नेताओं के नेताओं के जरिए swati maliwal तक संदेश भिजवाया कि आप राज्यसभा की सीट से इस्तीफा दे दीजिए, आप राज्यसभा की सीट खाली कर दीजिए, क्योंकि वो राज्यसभा की सीट हमें अभिषेक मनु सिंघवी को देनी है। अभिषेक मनु सिंघवी को क्यों देनी है वो भी समझ लीजिए। अभिषेक मनु सिंघवी को इसलिए देनी है क्योंकि संजय सिंह को जमानत दिलवाई अभिषेक मनु सिंघवी ने। केजरीवाल अगर फिलहाल अंतरिम जमानत पर बाहर है तो उसका भी कारण है अभिषेक मनु सिंघवी, उन्होंने ही उन्हें जमानत दिलवाई है और हो सकता है कि पर्दे के पीछे यही डील हुई हो कि आप मुझे राज्यसभा भेजिए, मैं आपको जमानत दिलवाऊंगा। हालांकि केजरीवाल का कहना यह भी है कि चार जून को अगर इंडिया गठबंधन जीतता है तो उन्हें जेल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सीधे सीधे ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, कोर्ट की अवमानना वो कर रहे हैं। खैर वो केजरीवाल है, कुछ भी कर सकते हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, एक राज्य के मुख्यमंत्री हैं, तो कुछ भी कहना उनके लिए गलत होगा। इसीलिए राज अब जो है swati maliwal ArvindKejriwal से उनके आवास पर मुलाकात करने गई थी, उन्हें बुलाया गया था फोन करके कि आप आइए बातचीत करते हैं। उसी दौरान वहां क्या कुछ हुआ वो उन्होंने एफ I R में लिखवा दिया गया, जो अभी तक उसकी कॉपी बाहर नहीं आई है। और अब वो कोर्ट भी पहुंच चुकी हैं अपना बयान दर्ज करवाने। अपने बयान में उन्होंने अब तक बिभव कुमार का नाम लिया था, लेकिन जो पी सी आर को उन्होंने तेरह मई को कॉल किया था उसमें उन्होंने कहा था कि बिभव कुमार ने ArvindKejriwal के कहने पर उनकी पिटाई की है। लेकिन अब केजरीवाल की मुसीबतें कितनी बढ़ती हैं कि वो जो है अब जो बयान मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज करवाएंगी। उसमें क्या वो अरविंद केजरीवाल का नाम लेती हैं या फिर बिभव कुमार का ही नाम लेती हैं। वैसे यहाँ ये भी गौर कर लेना जरूरी है कि बिभव कुमार की तलाश में भी टीमें लगी हुई हैं और जैसे ही बिभव कुमार हाथ लगेगा पुलिस के, उसके बाद वो अरविंद को केजरीवाल के कौन कौन से राज खोलने वाला है, उससे अरविंद केजरीवाल घबराए हुए होंगे, डरे हुए होंगे, क्योंकि सबसे बड़ा राजदार अरविंद केजरीवाल का अगर कोई है तो वो बिभव कुमार ही है। शराब नीति में भी कथित शराब जो घोटाला है उसमें भी बिभव कुमार से पूछताछ कर चुकी है E D C B I की टीम और दो बार दो तीन बार वो पूछताछ कर चुकी हैं। आप अंदाजा लगाइए अरविंद केजरीवाल का कितना खास है बिभव कुमार कि जो छह लोगों की लिस्ट जारी की गई थी केजरीवाल की तरफ से कि उन्हें इन छह लोगों से मुलाकात करनी है, उसमें सुनीता केजरीवाल और उनके बच्चों के साथ साथ बिभव कुमार का भी नाम शामिल था। बिभव कुमार अरविंद केजरीवाल के आंख नाक कान बताए जाते हैं और खबरें तो ऐसी भी निकलकर सामने आई कि जब ये पिटाई का दौर तेरह मई को भीतर में चला, शीश महल के भीतर चला, उस वक्त वहां अरविंद केजरीवाल की भी पिटाई की गई और उसके बाद बिभव कुमार को गुस्सा आया और उसके बाद ये सारी घटना हुई। तो swati maliwal का जो मुद्दा है वो फिलहाल अरविंद केजरीवाल के गले की फांस बन चुका है, इंडिया गठबंधन के गले की फांस बन चुका है, क्योंकि लोग इतने भी ना समझ नहीं हैं कि वो ना समझे कि swati maliwal पर लोग सवाल पूछ रहे हैं, मीडिया सवाल पूछ रहा है अरविंद केजरीवाल से, बी जे पी सवाल पूछ रही है, लेकिन अरविंद केजरीवाल चुप्पी साधे हुए हैं। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अरविंद केजरीवाल के चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई हैं। अरविंद केजरीवाल को देखकर ऐसा लगता है जैसे आदि इंसान भूत देख लेता है और वो उससे डर जाता है। इसी तरह अरविंद केजरीवाल डर रहे हैं कि कोई swati maliwal के मुद्दे पर सवाल ना पूछ ले। लेकिन जो अरविंद केजरीवाल महिला सुरक्षा की बात करते हैं, वो अरविंद केजरीवाल आज swati maliwal के मुद्दे पर बात नहीं कर रहे, क्यों? और साथ ही priyanka gandhi भी जवाब दें, जिन्होंने radhika khera के मामले पर अपने मुंह में दही जमा ली थी। जो राहुल गांधी महिला सम्मान की बात करते हैं, उनका एक ट्वीट नहीं आया, वो अब खड़े हैं साथ में swati maliwal के साथ खड़े हैं वो लोग। कैसा दोहरा चरित्र है, कैसी राजनीति कर रहे हैं आप लोग, ऐसा क्या कुछ चल रहा है देश की राजनीति में, वो आप समझ सकते हैं इस पूरे घटनाक्रम से। बाकी आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।